हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ राघव पटेल। दोस्तों, भारत में अगर कोई वीडियो बनाकर ब्लैकमेल करे तो हमें क्या करना चाहिए, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, वीडियो बनाकर ब्लैकमेलिंग करना सबसे आम अपराधों में से एक है जो डिजिटलाइकरण और टेक्नोलॉजी की प्रगति के साथ में बढ़ा है। आमतौर पर ब्लैकमेल करने के लिए इमेजरी का यूज किया जाता है। इमेजरी में फ़ोटो और वीडियो दोनों शामिल होते हैं। ब्लैकमेलर्स द्वारा ब्लैकमेल करने के लिए रूपांतरित तस्वीरों और वीडियो का यूज किया जाता है। व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम जैसे वीडियो कॉलिंग एप्लीकेशन ने साइबर क्राइम को बहुत ज़्यादा बढ़ावा दिया है। इन वीडियो कॉलिंग सुविधाओं ने यूजर्स को वीडियो रिकॉर्ड किए जाने का एक खतरा दिया है। साइबर स्टॉकिंग जैसे अपराध, जिन्हें अक्सर पोर्नोग्राफी के साथ-साथ सेक्सटॉर्शन के साथ जोड़ा जाता है, यह ब्लैकमेलिंग के प्रमुख कारणों में से एक बन गया है। फ़ोन पर समय-समय पर सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ साथ एक एप्लीकेशन भी दिखाई जाती है जो व्हाट्सएप ऑडियो वीडियो चैट के साथ-साथ फ़ोन पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग को करता है। इस तरह के एप्लीकेशन की पहुंच यूजर की फ़ोन गैलरी की सभी चीज़ों तक होती है। दोस्तों, लोगों का वीडियो द्वारा ब्लैकमेल किए जाने का शिकार होने का प्रमुख और जो सामान्य कारण है वो फ़ोन पर एप्लीकेशन तकनीक के साथ-साथ कानून के बारे में जागरूकता यानी अवेयरनेस की कमी के कारण है। कानून के तहत ब्लैकमेल करना दंडनीय अपराध है। दोस्तों, भारतीय कानून में कई ऐसे प्रावधान हैं जिनके तहत वीडियो के साथ ब्लैकमेल करना दंडनीय अपराध है। ब्लैकमेलिंग आपराधिक धमकी का एक रूप है। अगर कोई आपके सम्मान या फिर संपत्ति को चोट पहुंचाने के लिए आपको वीडियो के साथ-साथ ब्लैकमेल कर रहा है तो आप भारतीय दंड संहिता की धारा 503 के तहत शिकायत दर्ज कर सकते हैं। अक्सर अपराधी पीड़ित को ज़बरदस्ती या फिर मांग करके वीडियो के साथ में ब्लैकमेल करते हैं, जो कि गैरकानूनी है यानी इलीगल है। यह ज़बरदस्ती वसूल करने के बराबर है, जो ipc के सेक्शन तीन सौ चौरासी के तहत दंडनीय अपराध है, जिसके तहत पीड़ित केस फाइल कर सकता है यानी एफआईआर दर्ज करवा सकता है। पीड़ित के पास आपराधिक प्रक्रिया संहिता की धारा 108 वन आई ए के तहत अधिकार है कि वह अपने एरिया के मजिस्ट्रेट से संपर्क करे और मजिस्ट्रेट को उस व्यक्ति के बारे में बताए जिस पर उसे शक है कि वह किसी भी अश्लील सामग्री को पब्लिक में बांट सकता है। मजिस्ट्रेट के पास ऐसे व्यक्तियों को हिरासत में लेने और पीड़ित के वीडियो को प्रसारित करने से बैन लगाने के ब्रांड पर साइन करने का अधिकार है। भारतीय दंड संहिता की धारा दो सौ बानवे का यूज करके ब्लैकमेलिंग के पीड़ित द्वारा किया जा सकता है, जहां अपराधी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के द्वारा पीड़ित की अश्लील तस्वीरों का खुलासा करने की धमकी देता है। इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 के सेक्शन 66 ई के तहत किसी भी व्यक्ति की सहमति के बिना उसकी वीडियो कैप्चर करके या किसी व्यक्ति की तस्वीरों को प्रसारित करके उसकी प्राइवेसी का उल्लंघन करने के लिए केस फाइल किया जा सकता है। इसी तरह है, अगर किसी व्यक्ति को बदनाम करने के लिए उसका वीडियो प्रसारित किया जाता है तो ब्लैकमेलर के खिलाफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 के सेक्शन सड़सठ के तहत केस फाइल किया जा सकता है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 का सेक्शन 67 ए ब्लैकमेलर के खिलाफ एक ऐसा कानूनी हथियार है जहां वीडियो क्लिप रिकॉर्ड होने या फिर रिकॉर्ड करने और प्रसारित करने के लिए छुपे हुए कैमरों का यूज करना एक दंडनीय अपराध माना गया है। आशा है दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो से रिलेटेड आपका कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं।